स्कूल बंद हुए एक महीना हो चुका। हम भी घर में हैं और तुम भी घर पे हो। नया सेशन स्टार्ट होना चाहिए था। खैर, हमने डिसाइड किया है कि घर बैठे कुछ पढ़ा जाए। तब घर बैठने का अर्थ है कि सो के लेट के नहीं, तुम अपने आप को जैसे क्लास के लिए रेडी करते हो वैसे रेडी हो जाओ। यानी कि अच्छी तरह से पहली बात है बैठ जाओ और उसके बाद ध्यान से सुनना है। ये हमारा इस सेशन का फर्स्ट इंग्लिश क्लास है। ये जानना ज़रूरी है कि हम क्या पढ़ेंगे। ये समझ जाओ या जानकारी दे लो कि हमारे इंग्लिश में दो बुक्स हैं। एक है मैरीगोल्ड जो टेक्स्ट बुक है, दूसरा है इंग्लिश ग्रामर। हम आज मैरीगोल्ड की बात कर रहे हैं। मैरीगोल्ड में टेन यूनिट्स है, यानी कि दस पार्ट्स है और UNIT 1 में दो चैप्टर्स हैं, एक है Wake Up और दूसरा है नेहा's अलार्म क्लॉक। दोनों ही चैप्टर्स नेचर से डील करता है। दोनों ही चैप्टर्स नेचर से डील करता है, यानी कि प्रकृति से। प्रकृति यानी गॉड मेड, जो ईश्वर बनाए हैं। जैसे हमारे आसपास देखो, चारों तरफ देखो, पेड़ पौधे हैं, ये गॉड बनाए हैं। जीव जंतु एनिमल्स हैं, बर्ड्स हैं, ये यहाँ तक छोटी सी एंट है, ये किसने बनाया? गॉड। और सबका अलग-अलग रोल है। वही दिखाना चाहता है इस पोएम में। पहला जो वेक, दोनों यूनिट में, दोनों चैप्टर्स में Wake Up और नेहा's अलार्म क्लॉक दिखाना चाहता है कि नेचर जो है कितना सुंदर है और हर चीज़ की सुविधा इसमें है। पहला जो चैप्टर्स है एक पोएम है जो
एक मत कर, आराम से दबाओ।
Wake Up है। Wake Up यानी उठो।
कौन उठा रहा है किसे, ये हम देखेंगे। तुम्हारे पापा मम्मी तुम्हें उठाते हैं, और जो एनिमल्स हैं, बर्ड्स हैं, इनको कौन उठाता है? कैसे समझ में आता है कि भोर हो गया है, सुबह हो गया है, हमें उठना चाहिए, अपने अपने काम में लगना चाहिए। ये नेचर ही बहुत बड़ा मिस्ट्री है इसका। तो फर्स्ट चैप्टर हम लोग देखेंगे Wake up, यानी उठो। Wake up, wake up, it's a lovely day. Okay, nature जो है, जैसे समझ लो कि बर्ड्स ही कह रहे हैं कि उठो उठो, ओ it's a lovely day, कितना अच्छा दिन है ये। Oh please get up, get up यानी Wake up, उठो, एंड कम एंड प्ले, आओ खेलो मेरे साथ, आओ हम लोग खेलें। The birds are singing in the trees and you can hear the buzzing bees. Birds क्या कर रही हैं? गा रही हैं। जो लोग खुश होते हैं तो गाते हैं, तो बर्ड्स भी कहाँ? ट्रीज में, उनका घर है वो। और बीज, बीज समझते हो, मधुमक्खी, वो बजबजाती है, वो बन बनाती है, तो बीज भी अपनी खुशी से बन बना रही है। तो देखो एक बार फिर हम लोग रिपीट पढ़ते हैं इसे। देखो, wake up, wake up, it's a lovely day, oh please get up and come and play. उठो और क्या करो, आओ हमारे साथ खेलो। The birds are singing in the trees. देखो बर्ड्स क्या कर रही हैं, गीत गा रही हैं। और जो ये है तुम्हारा क्या, जो बीज है वो भी वो भी गुनगुना रही हैं। यहाँ देख सकते हो कि एक पिक्चर है इस पेज में, पिक्चर में दिखा रहा है कि जो भोर में सभी लोग बहुत खुश हैं। बर्ड्स देखो, बॉय जंप कर रहा है, उसका चेहरा देखो कितना खुश है। यहाँ जो डक है वो भी, और डक पानी में अपना खेल कूद रहा है। तो भोर का जो समय होता है सभी लोग खुश रहते हैं रात को रेस्ट के बाद। अब हम लोग इसका सेकेंड पेज में जाते हैं और सेकेंड स्टैंजा देखेंगे। उसके पहले देखो जो यहाँ भी पिक्चर्स कुछ दिया हुआ है, जैसे स्काई में सन जो है वो कितना खुश, एकदम राइजिंग सन, सन जो है उठ रहा है, उग रहे हैं सब सूरज। बर्ड्स देखो बहुत फ्लाई कर रही है और हॉर्स अपने स्टेबल में है। उसी तरह से बच्चे भी खेल कूद रहे हैं, बच्चे भी उठ गए हैं, कितने खुश हैं। सेकेंड स्टैंजा देखेंगे हम लोग उस तरह से, wake up, wake up, it's a lovely day, Oh please get up and come and play. फिर से रिपीट कर रहे हैं, नेचर बर्ड्स कर रहे हैं, उठो उठो, बहुत अच्छा दिन है। और ओ प्लीज़ गेट, जल्द उठो, एंड कम एंड प्ले, आओ खेले। It's much too late to be in bed, बहुत देर है अभी तक जो लेटे हुए तुम बेड में, ये बहुत देर हो गया। So hurry up you sleepy head, तो जल्दी उठो भाई। स्लीपी हेड यानी कि तुम्हें नींद आ रही है, पड़े पड़े उठो। So hurry up you sleepy head. और उसके बाद क्या करते हैं? Wash and dress, wash and dress and come on out. Everyone is up and about. The cow, the horses, the duck and the sheep. The tiniest chicken, cheep cheep cheep, wake up. कहते हैं वॉश उठने के बाद से क्या करो, सीधा बाहर नहीं निकलो खेलने के लिए, कूदने। वॉश और ड्रेस यानी हाथ मुंह धो लो, फ्रेश हो जाओ, ड्रेसअप कर लो, रात का ड्रेस चेंज कर लो और आओ। कम ऑन आउट, आओ बाहर आओ। एवरी वन इज अप, सारे लोग उठ गए हैं। एवरी वन इज अप यानी सारे लोग अबाउट और अपना अपना काम में लगे हैं। कौन कौन? देखो, the cow, the horses, the ducks and the sheep, भेड़ भी, डक्स भी, सारे लोग। द टाइनीएस्ट चिकन, चिकन यानी हेंस के जो छोटे बच्चे होते हैं उन्हें चिकन कहते हैं। और वो टाइनीएस्ट यानी टाइनी होता है वेरी स्मॉल, टाइनीएस्ट सबसे छोटा, क्या कर रहे हैं? Cheep cheep cheep, wake up. एक बार फिर हम शुरू से पढ़ेंगे, सारे लोग ध्यान से देखें, उसके बाद से फिर एक साथ पढ़ेंगे। ओके, पिक्चर को ध्यान से देखना है, सारे लोग खुश हैं। लेट्स रीड एंड रिसाइट, कहता है आइए पढ़ते हैं और साथ साथ बोलते हैं। ये अभी नहीं करेंगे, हम अभी पढ़ रहे हैं तो उसे ध्यान से सुनो, ऐसे ही करना चाहिए। Wake up, देखो एक्सक्लेमेशन मार्क है, नहीं एक वो जो एक लाइन खींच के डॉट है उसको एक्सक्लेमेशन मार्क करते हैं। ओके, तो कहते हैं wake up, wake up, wake up, it's a lovely day. Wake up, wake up, it's a lovely day. Oh please get up, oh please get up and come and play. The birds are singing in the trees and you can hear the buzzing bees. The birds are singing in the trees and you can hear, यानी सुन सकते हो, the buzzing bees.
Wake up, wake up, it's a lovely day. Oh, please get up and come and play. It's much too late to lie in bed, so hurry up, you sleepy head. Repeat, I'll repeat, एक बार फिर रिपीट करते हैं। Wake up, wake up, it's a lovely day. Oh, please get up and come and play. It's much too late to be in bed, so hurry up, you sleepyhead. Then wash and dress and come on out. Wash and dress and come on out. Everyone is up and about. The cow, the horses, the ducks and the sheep. The tiniest chicken, cheep, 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 wake up. अब हम लोग फिर से ये करते हैं, इसे थोड़ा सा मेरे पीछे पीछे साथ में पढ़ोगे। ऑलराइट, देखो यहाँ लिखा है ऊपर में ही, सबसे ऊपर टॉप में देखो जो वेकअप लिखा है उसके ऊपर लिखा है एक लाइन में let's read and recite. Read तो समझते हो पढ़ना, और रिसाइट यानी कि फिर से दोहरा, बोलो। रीड एंड से, जोर जोर से बोलना चाहिए। Wake up, wake up, मेरे साथ बोलोगे। Wake up, wake up, it's a lovely day. Wake up, wake up, it's a lovely day. Oh, please get up, oh, please get up and come and play, and come and play. The birds are singing in the trees. The birds are singing in the trees. And you can hear the buzzing bees. And you can hear the buzzing bees. Look at the picture. Second stanza. Wake up, wake up, it's a lovely day.
Wake up, wake up, it's a lovely day. Oh, please get up, oh, please get up and come and play. It's much too late, it's much too late to lie in bed. So hurry up, you sleepy head. एक बार फिर, wake up, wake up, it's a lovely day. Oh, please get up and come and play. It's much too late to be to lie in bed. It's much too late to lie in bed. So hurry up, so hurry up, you sleepy head. Wash and dress, wash and dress and come on out. Everyone is up and about. Everyone is up and about. The cow, the horses, the ducks and the sheep. The cow, the horses, the ducks and the sheep. The tiniest chicken, the tiniest chicken, chip, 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 wake up. अब आज के लिए इतने ही है। इस एक काम करो, इसको सब कोई बहुत अच्छी राइटिंग में लिख जाना।